Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक से होंगे। आज हम बनाएँगे paalak roll ki recipe। बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। विंटर के टाइम पे तो ये बहुत ही मज़े की लगती है। तो आप इसे घर पर बनाकर पूरे फैमिली के साथ ज़रूर एंजॉय करना। तब तक के लिए चलिए चलते हैं मेरे रेसिपी की तरफ। हमें यहाँ पालक के पत्ते लेना है। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितनी आपको चाहिए होंगी। इस तरह से हम पालक के डंठल को हटा देंगे। सिर्फ हमें पत्तों की ज़रूरत है। अच्छा, इस उसे हम अच्छे से वॉश करके एक सूखे कपड़े से उसे सुखा लेंगे। इस तरह से हम हल्के हाथों से सुखाएंगे। देखिए, मैंने इन सारे इंग्रेडिएंट को लिया है, आप देख सकते हैं। इस तरह से मैंने पालक के पत्तों को कट कर लिया है, उसके डंठल को हटा दिया है। अब हम सारे वेजिटेबल्स को फाइन चॉप कर लेंगे। सारे वेजिटेबल्स को हम इस तरह से चॉप कर लेंगे फाइन। और मिर्ची अगर आपको पसंद नहीं है, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर दें मिर्ची को। और इसमें पाउडर, लाल मिर्च की पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, कश्मीरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं आप, या तो फिर आप इसे स्किप कर दें। मैंने यहाँ चार बॉईल किए हुए आलू लिया है, उसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आपके पास अगर पोटैटो मैशर है तो आप उससे भी मैश कर सकते हैं। इस तरह से हम मिला लेंगे अच्छे से। अब सारे कट किए हुए वेजिटेबल्स को हम उसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का लिया है, थोड़ा सा मैंने यहाँ ज़ीरा पाउडर ऐड किया है, हाफ टी स्पून। वन फोर्थ मैंने यहाँ काली मिर्च का पाउडर लिया है। मैंने आमचूर का पाउडर एक छोटा चम्मच लिया है। नींबू हम इसमें स्क्वीज़ कर देंगे, आधा नींबू। यहाँ मैंने भुना मसाला लिया है, इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब मैंने एक कप बेसन लिया है और एक टेबल स्पून हम इसमें चावल का आटा ऐड करेंगे। इससे क्रिस्पी बनेगी हमारे जो पालक के रोल होंगे। नमक हम स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने बेकिंग सोडा भी ऐड किया था, वन फोर्थ स्किप हो गया है, आप ले लें। थोड़ा सा मैंने यहाँ ज़ीरा का पाउडर लिया है, हाफ टी स्पून।
मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर लिया है। वन फोर्थ यहाँ हल्दी का पाउडर लेंगे हम। वन फोर्थ ही मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। थोड़ा सा हम यहाँ गरम मसाला ऐड करेंगे, वन फोर्थ। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। इस तरह से हम घोल बनाएँगे, ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है, ना ही ज़्यादा हमें रनी बनाना है। चम्मच हमारा कोट हो रहा है, इसी तरह से हमें चाहिए। अब हम पत्तों को लेकर एक एक पत्तों को लेंगे और जो मैंने मिक्सचर बनाया है आलू का थोड़ा थोड़ा उसमें हम ऐड करेंगे और पत्तों को हम फोल्ड कर देंगे, रोल बना देंगे उसे, रोल कर देंगे और सारे पत्तों को इसी तरह से हम रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से हमें रोल बनाना है। थोड़ा सा खुला है, कोई परेशानी नहीं है। इस तरह से हम बेसन में डिप करेंगे और मीडियम गरम ऑयल में हम इसे फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम में हम इसे फ्राई करेंगे। इसे हम कोई जालीदार बर्तन में निकाल लेंगे, चाहे इस तरह से अगर आपके पास हो तो उसमें आप निकाल लें। इससे जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारे निकल जाएँगे। देखिए हमारा गर्मा गर्म paalak roll तैयार है। तो आप इसे घर पर बनाएँ और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कैसी बनी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।